तो आओ वर्कशीट नंबर 72 देखेंगे हम क्लास 9 की, जो कि 28 दिसंबर 2020 के लिए है। हम हमारा चैप्टर कर रहे हैं बच्चों, हम बीमार क्यों पड़ते हैं। और आज की वर्कशीट में हम देखेंगे रोग के बारे में कि रोगों के सूचक क्या होते हैं और उनके क्या होते हैं लक्षण। हम इसके बारे में जानेंगे आज की वर्कशीट में। तो देखो यहाँ पूछा जा रहा है क्या सिरदर्द एक रोग है? तो यहाँ जिज्ञासा बताती है कि ये क्या है, एक प्रकार का लक्षण है। रोगों के लक्षण हो सकते हैं, जैसे सिर दर्द, खांसी आदि किसी रोग के लक्षण होते हैं। रोग शरीर की वह अवस्था है जो शरीर के सामान्य कार्य में बाधा उत्पन्न करती है या उसको प्रभावित करती है। ये आप जानते हैं, क्योंकि जब शरीर को रोग हो जाता है तो शरीर सही रूप से, सुचारू रूप से अपना कार्य नहीं कर पाता है। किसी भी रोग के लक्षण किसी निश्चित रोग की उपस्थिति को दर्शाते हैं। अगर मान लो किसी को कोई रोग के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम या फिर और सिर में दर्द, पेट में दर्द, ये सब किसी रोग की तरफ इशारा करते हैं, यानी कि व्यक्ति पूरी तरह से स्वस्थ नहीं है, उसका शरीर पूरी तरह से स्वस्थ नहीं है, उसको कोई ना कोई रोग है। अब ये जो रोग है वो कम समय के लिए हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी या जुकाम हो जाए तो ये कुछ दिनों बाद ठीक हो जाते हैं, या फिर ये क्या हो सकते हैं, लंबे समय तक के लिए हो सकते हैं या फिर जीवन भर के लिए हो सकते हैं, जैसे कि मधुमेह, जिसको आप जानते हैं डायबिटीज़, तो ये क्या है, जीवन भर के लिए होने वाला रोग है। अब है या कैंसर की तरह जीवन के प्रति खतरा दिलाने वाले भी हो सकते हैं। तो ये क्या हो सकते हैं, ऐसे रोग भी हो सकते हैं, ऐसे ज़्यादा भयंकर रोग हो सकते हैं जो हमें हमारे जीवन के प्रति क्या हो सकते हैं, खतरा हो सकते हैं। अब एक व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा या खराब हो सकता है, लेकिन उसका रोगग्रस्त या रोग मुक्त होना अन्य कारकों पर भी निर्भर है। अब रोग मुक्त होना या उसका रोगग्रस्त होना ये किन किन बातों पर आवश्यक है? तो इसके लिए क्या हमें ये कि वो व्यक्ति रोगग्रस्त है या उसको रोग नहीं है, इसके लिए क्या है, सही जांच की आवश्यकता होती है। अब देखो यहाँ क्या कह रहा है कि हम कब कहते हैं कि व्यक्ति रोगग्रस्त है, कैसे हम समझते हैं कि किसी को कोई रोग हो गया है। तो यहाँ दिया हुआ है कि अगर उसका शरीर सही प्रकार से कार्य ना करे, कुछ खराबी दर्शाए, तो हम कहते हैं कि वो जो है उसको क्या हो गया है, कोई ना कोई रोग हो रहा है, रोग की तरफ ये इशारा करते हैं। देखो यहाँ दिया हुआ है, जब व्यक्ति का शरीर या उसकी कार्य प्रणाली में खराबी प्रदर्शित हो, यानी सही से कार्य ना करे शरीर, जैसे और कुछ लक्षण दिखाई दें, जैसे सिर दर्द, खांसी, जुकाम, बुखार, दस्त, दौरे आदि अगर नज़र आने लगे, पेट में दर्द हो सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, तो इस तरीके के लक्षण अगर दिखाई देने लगे तो क्या होता है कि शरीर क्या है, उस व्यक्ति का शरीर क्या हो गया, रोगग्रस्त हो गया है।
उसके बाद हम देखेंगे रोगों के सूचक। रोगों के सूचक क्या होते हैं कि कैसे सूचक जो है वो जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर हमारे शरीर में कुछ लक्षण आ गए हैं रोग के, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर डॉक्टर हमारा क्या करते हैं, कुछ टेस्ट करवाते हैं। उस टेस्ट के द्वारा डॉक्टर ये निश्चित करते हैं कि व्यक्ति को एक रोग हो गया है। कौन सा रोग हो गया है, वो टेस्ट्स जब होते हैं हमारे, उससे हमें एक सटीक जानकारी मिलती है कि किसी भी व्यक्ति को ये रोग हो गया है। तो इसी को हम कहते हैं रोगों के सूचक। यहाँ दिया हुआ है, यह किसी रोग की निश्चित या सटीक जानकारी देते हैं। और इसको जानने के लिए हम क्या करते हैं, डॉक्टर्स जो हैं वो क्या करवाते हैं, जैसे कुछ जांच करवाते हैं, टेस्ट करवाते हैं, जैसे अल्ट्रासाउंड हो सकता है, और भी बहुत सारे ब्लड के टेस्ट हो सकते हैं, रक्त की जांच, या ये सारे क्या हो सकते हैं जो कि लैब टेस्ट है, ये सारे टेस्ट हो सकते हैं, अल्ट्रासाउंड हो सकता है, एक्सरे हो सकता है। तो इनसे डॉक्टर क्या जानते हैं, ये कि किसी निश्चित रोग की जानकारी देते हैं ये टेस्ट या ये जांच। उसके बाद है रोगों के कारण। रोगों के क्या क्या कारण हो सकते हैं, तो विभिन्न कारक हैं, जैसे कि रोगाणु होते हैं, जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो बहुत सारे रोग फैला देते हैं, जैसे वायरस है, बैक्टीरिया है, कवक है, प्रोटोजोआ है, इनके द्वारा बहुत सारे रोग हो जाते हैं हमें। कुपोषण है, अगर सही से भोजन नहीं मिलता तो भी एक लॉन्ग टर्म में जाकर, एक लंबे समय में व्यक्ति को क्या हो जाता है, बहुत सारी बीमारी हो जाती है। उससे मोटापा भी एक प्रकार की बीमारी आप जानते हैं। अब है अनुवांशिक भिन्नता। अनुवांशिक भिन्नता यानी कि जो हमारे गुणसूत्र हैं या क्रोमोसोम हैं, उनके लेवल पे उनमें अगर कोई प्रॉब्लम हो गई है, उनकी संख्या में वृद्धि या कमी हो सकती है, या वहाँ अगर क्रोमोसोम में, जीन में अगर कोई कमी हो गई है या उसमें कोई दिक्कत हो गई है तो भी बहुत सारे रोग हो जाते हैं। आप ये बड़ी क्लास में पढ़ेंगे इसको। उसके बाद है पर्यावरण प्रदूषण, जिससे हवा, पानी, मिट्टी, इन सब की खराबी के कारण भी, इन सब में प्रदूषण के कारण भी कई सारे रोग हो जाते हैं मनुष्य को। कैंसर भी हो सकता है इसमें, कई बार कैंसर भी हो जाता है इस तरीके से। उसके बाद अगर सही से सही इलाज का अभाव है, सही इलाज अगर व्यक्ति को कोई रोग हो गया था पहले और उसको सही इलाज नहीं मिला है, तभी वो रोग उसके शरीर में रहता ही है। टीकाकरण अगर नहीं हुआ है, उसका जो निश्चित समय पर टीकाकरण होना चाहिए वो अगर नहीं हुआ, तब भी बहुत सारे रोग हो जाते हैं। तो ये सब क्या है, रोगों के होने के कारण हैं। उसके बाद है रोगों के लक्षण। रोगों के लक्षण हम कैसे समझते हैं कि व्यक्ति या व्यक्ति के शरीर में कोई रोग हो गया है, कब हम समझते हैं? जबकि उसका शरीर स्वस्थ नहीं महसूस करता, उनको कुछ तरीके के कुछ अलग अनुभव होने लगता है जो कि सही नहीं है, जैसे सर्दी, जुकाम, इस तरीके के अगर कुछ शरीर में होने लगता है तो हम कहते हैं कि ये किसी रोग के लक्षण हो सकते हैं। देखो यहाँ दिया हुआ है, रोगों के लक्षण इस बात पर निर्भर करते हैं कि हम कैसा अनुभव कर रहे हैं, आप कैसा अनुभव कर रहे हैं। यह सामान्य या विशेष हो सकता है, कैसा भी, जैसे कि सर्दी, जुकाम, सिर दर्द, दस्त यानी कि फ्रिक्वेंटली जब हम लैट्रिन जाते हैं तो इस तरीके के अगर लक्षण होते हैं तो हम कहते हैं कि व्यक्ति को कोई फला रोग हो गया है। उसके बाद आओ देखते हैं क्या दिया हुआ है। उसके बाद बच्चों हमें यहाँ पर जो आपके दिया हुआ है टेबुलर फॉर्म में, यहाँ दिया हुआ है कि हमें इन रोगों को, रोग हमारे शरीर में कम से कम आए, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं, यानी कि हम एक्सरसाइज करें, योगा करें नियमित रूप से। हेल्दी मील यानी कि हम सही भोजन लें, जो संतुलित आहार होता है उसका सेवन करें। सोशल सपोर्ट यानी कि जो हमारा आसपास है, जो हमारे पड़ोसी है, आस पड़ोस है, उनके साथ हमारे संबंध क्या होने चाहिए, मित्रवत होने चाहिए। स्ट्रेस रिडक्शन यानी कि हमें बहुत ज़्यादा चिंता नहीं लेनी चाहिए और हमें अपने माहौल को, अपना माहौल भी और अपने आसपास के माहौल को भी क्या करना चाहिए, खुशनुमा रखना चाहिए, जिसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं। तो ये आपके टेबुलर फॉर्म में दिया हुआ है। आओ फिर क्वेश्चंस को करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हम कब कह सकते हैं कि एक व्यक्ति रोगग्रस्त है, हम कैसे कह सकते हैं? तो देखो यहाँ आपके दिया भी हुआ है आपकी वर्कशीट में कि हम कब कहते हैं कि व्यक्ति रोगग्रस्त है। तो ये दोनों हो गए। जब आपको लिखना है कि इससे पता चलता है कि व्यक्ति का शरीर रोगग्रस्त हो गया, तो ये क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर हो गया। उसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 क्या दिया हुआ है आपके, क्वेश्चन 2 दिया हुआ है, क्या स्वस्थ होना और रोग मुक्त होना एक ही है? तो नहीं, स्वस्थ होना आप जानते हैं शारीरिक रूप से स्वस्थ होना तो रोग मुक्त होना है, लेकिन पूर्ण रूप से स्वस्थ होने के लिए शारीरिक रूप से स्वस्थ होने के साथ साथ मानसिक और सामाजिक रूप से भी व्यक्ति का स्वस्थ होना ज़रूरी है। और इसके बारे में आपने पीछे वाली वर्कशीट में जाना हुआ है। थर्ड क्वेश्चन है, क्या व्यक्ति के रोगग्रस्त होने के एक व्यक्ति के रोगग्रस्त होने के संभावित लक्षण क्या हो सकते हैं? तो यहाँ आप देखोगे रोगों के लक्षण यहाँ दिए हुए हैं, तो ये आप लिखेंगे। ये हो गया थर्ड क्वेश्चन का आंसर। फोर्थ क्वेश्चन है, रोगों के विभिन्न कारक बताइए, यानी कि किन किन कारणों से रोग हो सकते हैं। तो ये हैं रोगों के कारण, तो ये पूरा आपको लिखना पड़ेगा। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर। तो इस तरीके से बच्चों आज की वर्कशीट आपकी खत्म होती है।